बिसमिल्लाल रख्मन ररहीम असलाम अलाकम सौदिरी विसलाई हूँ आप साथ मैं आपको सौदिरी वाई इंटरनेशनल फ्राइट के मतलग ही बात कर लेंगे आप वाई उसाथ अकसर मैं इसके मतलग आपडेट आपको देता रहता हूँ अच्छा एक बात इस वीडियो में आप साथ शेर कर दूगा जो मुझे काफी हरान की है उस बात में मुझे अच्छा वो भी आपको बताता हूँ मैं लेकिन मेरा भाई खुद से मानना ये है कि आप भाईों को भी मैं थोड़ा समझाने की कोशिश करूँगा कि दस तरीक से भाई पहले पहले या दस तरीक तक इंटरनेशनल फ्रैर्स साओधी रेबिया की बहाल हो जानी चाहिए या फिर भाई दस तरीक तक इलान हो जाना चाहिए आपके एकामे या आपकी छुटी जो शासरमान की तरफ से जैसा के पहले बढ़ाई जाती थी वैसे और मजीर एक माई या दो माई बढ़ा दी जाए बाराल बहस्तर तो यही है जी फ्रैर्स का इंतजार फ्रैर्स ओपन हो जानी चाहिए बकॉल बिलालक वर्साहग भी जैसा के नौमबर की तरफ इशारा की अगया था अभी आप भाई यह सोच रखे होंगा कि बाई यह क्या बात होई मैंने आपको बता दू यह क्या बात हो तो मैं उसको बोना तो जूट बोर रहा है तो वो बंदा मुझको भाई लाइव सबूत प्रूफ भी दिखा रखा था कि ये देखो भाई ऐसा हुआ है तो मैं खुद हिरान हूँ यार ऐसा हो गया है चौदे दिन के सजाध का स्टे आपको गुजारना पड़ेगा दुबई में भी बाई ये तो को अलग से मामल है जी फ्लैट्स के मतलग बात कर लेते हैं भाई दस तरीक मैं क्यों बोर रहा हूँ या तो दस तरीक से पहले या दस तरीक लास्ट है जी ज्यादा से ज्यादा लेट होना तो भाई पंदरा तरीक तक फ्लैट्स ओपर हो जड़नी चाहिए क्यों भाई फिर आपको टिकल लेने में असानी होगी आपकी छुटे का को मसला है एकामे का मसला है या वैक्सिन के मतलग कोई किसी किसम का मसला आ रहा है कुल आतरा के साटिकेर वगारा के मतलग या मुकीम के उपर आपने अर्जिस्ट्रेशन वगारा करनी है जो भी हो उसको भाई आप एजी तरीक से करके ओपन आपके पंदरा बीस दिन होंगे अपनी टिकेट वगारा आट दस दिन बाद की लेकर साओधिया भी आ सकेंगे अगर फ्लैट्स बहाल होती है भाई बीस पचीस को जाकर आपके पाच पीछे पांच दस दिन बजएगे